आज के इस वीडियो में हम देखेंगे साल 2020 में नोबेल पुरस्कार किसे किसे दिए गए हैं और इस वीडियो का जो PDF लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं। Let's start the video. Nobel पुरस्कार। नोबेल पुरस्कार जो है स्वीडिश वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल की याद में जो है दिया जाता है। इसकी जो शुरुआत है वर्ष 1901 में की गई थी। नोबेल पुरस्कार छह क्षेत्रों में दिया जाता है। पहला चिकित्सा, दूसरा भौतिकी, तीसरा रसायन, चौथा शांति, पांचवा साहित्य, छठा अर्थशास्त्र। पहले जो है इन पांच क्षेत्रों में जो है नोबेल पुरस्कार दिया जाता था, लेकिन वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में जो है इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में भी जो है नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। इस साल का जो नोबेल पुरस्कार है वो किसे दिया गया है, देखते हैं आगे। पहला जो है हमारा चिकित्सा। चिकित्सा के क्षेत्र में जो है किसे किसे जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया है, तो हार्वे जे ऑल्टर को दिया गया है, माइकल यूटन को दिया गया है, चार्ल्स एम राइस को दिया गया है। और ये किस लिए दिया गया है? हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार के लिए चुना गया है। इनको जो है हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज के लिए जो है पुरस्कार दिया गया है तीनों को। दूसरा जो है भौतिकी यानी फिजिक्स में जो है किसे दिया गया है, तो रोजर पेनरोज को दिया गया है, रेनहार्ड गेंजेल को दिया गया है, एंड्रिया गेज को दिया गया है। रोजर पेनरोज को जो है किस लिए दिया गया है, तो ब्लैक होल का गठन सापेक्षता सामान्यता सिद्धांत का एक पूर्व मजबूत पूर्वानुमान है, इसके लिए जो है रोजर पेनरोज को दिया गया है। और दो लोगों को जो है किस लिए दिया गया है, रेनहार्ड गेंजेल और एंड्रिया गेज को जो है किस लिए दिया गया है, हमारी आकाशगंगा के केंद्र में एक विशालकाय कॉम्पैक्ट वस्तु यानी सुपरमेसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट की खोज के लिए जो है इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया है। तीसरा जो है chemistry यानी रसायन के क्षेत्र में जो है किसे दिया गया है, तो इमैनुअल चारपेंटियर और जेनिफर डाउडना को दिया गया है। इनके किस खोज के लिए दिया गया है, तो जीन एडिटिंग का एक तरीका खोजने के लिए इन दोनों वैज्ञानिकों को रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जो है दिया गया है। चौथा जो है पीस यानी शांति। शांति में जो है किसे दिया गया है, तो डब्ल्यू एफ पी को दिया गया, यानी वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को जो है दिया गया है, विश्व खाद्य कार्यक्रम के लिए। किस लिए दिया गया इन्हें नोबेल पुरस्कार? भुखमरी मिटाने के क्षेत्र में अच्छा काम करने के लिए जो है इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया है। पांचवा जो है literature यानी साहित्य के क्षेत्र में किसे दिया गया है, तो लुइस ग्लूक को जो है साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। और किसके लिए दिया गया है? अमेरिकी कवित्री लुइस ग्लूक को सुरीली काव्यात्मक आवाज के लिए जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया है। छठा जो दिया गया है वो है इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र के क्षेत्र में किसे दिया गया है, तो पॉल मिलग्राम और रॉबर्ट विल्सन को जो है दिया गया है। और किस काम के लिए दिया गया इनको? नीलामी सिद्धांत में सुधार और नीलामी के नए तरीकों के आविष्कार करने के लिए जो है इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया है। अब नोबेल पुरस्कार से महत्वपूर्ण प्रश्नों को भी हम देख लेते हैं।
तो क्वेश्चंस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, नोबेल पुरस्कार की शुरुआत हुई थी। तो जो नोबेल पुरस्कार की शुरुआत है वो कब हुई थी? तो वर्ष 1901 में जो है नोबेल पुरस्कार की शुरुआत हुई थी। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? ए, 1901 में। क्वेश्चन नंबर दो, नोबेल पुरस्कार किस वैज्ञानिक की याद में हर साल दिया जाता है? तो जो नोबेल पुरस्कार है वो किस वैज्ञानिक की याद में हर साल दिया जाता है? तो अल्फ्रेड नोबेल की याद में जो है दिया जाता है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? C, Alfred Nobel. Question number तीन, 2020 का नोबेल शांति पुरस्कार किसे मिला है? 2020 का जो नोबेल शांति पुरस्कार है वो किसे मिला है? तो डब्ल्यूएफपी को मिला है, तो यानी वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को मिला है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? B, world food programme. Question number चार, नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में प्रदान किया जाता है? तो जो नोबेल पुरस्कार है वो कितने क्षेत्रों में प्रदान किया जाता है? तो छह क्षेत्रों में प्रदान किया जाता है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, छह। क्वेश्चन नंबर पांच, लुइस ग्लुक को इनमें से किस क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो जो लुइस ग्लुक है इनमें से किस कार्य के लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो साहित्य के क्षेत्र में दिया गया है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? डी, साहित्य के क्षेत्र में। क्वेश्चन नंबर छह, वर्ष 2020 में किन व्यक्तियों को भौतिक क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार सम्मानित किया गया है? तो 2020 में किन व्यक्तियों को भौतिकी क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो रोजर पेनरोज को भी किया गया है, रेनहार्ड गेंजल को भी किया गया है, एंड्रिया गेज को भी जो है किया गया है। तो इन सभी को जो है नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया भौतिक के क्षेत्र में। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? डी, उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सात, इनमें से किसे रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया है? तो एम्यूनुअल चारपेंटियर को किया गया है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? C, Emmanuelle Charpentier. Question number आठ, रोजर पेनरोज को किस योगदान हेतु भौतिक के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो रोजर पेनरोज को किस योगदान हेतु भौतिक के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो ब्लैक होल की खोज करने और रहस्यों का पता लगाने के लिए दिया गया। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? ए, ब्लैक होल की खोज करने और रहस्यों का पता लगाने हेतु जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया। क्वेश्चन नंबर नौ, एंड्रिया गेज भौतिक के क्षेत्र में नोबेल प्राप्त करने वाली कौन सी महिलाएं बनी? जो एंड्रिया गेज है वो भौतिक के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली कौन सी महिला बनी? तो चौथी महिला बनी। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? डी, चौथी। क्वेश्चन नंबर दस, इनमें से किसे चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इनमें से किसे जो है चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो चार्ल्स एम राइस को किया गया था। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? ए, चार्ल्स एम राइस को जो है चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जो है दिया गया था।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह, माइकल यूटन को किस वायरस की खोज करने हेतु चिकित्सा में क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो जो माइकल यूटन है उन्हें किस वायरस की खोज हेतु जो है चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज के लिए दिया गया था। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, हेपेटाइटिस सी वायरस की। क्वेश्चन नंबर तेरह, जीनोम एडिटिंग क्या है? तो जो जीनोम एडिटिंग है वो क्या है? तो डीएनए के साथ बदलाव करने की एक प्रक्रिया है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, डीएनए के साथ बदलाव करने की एक प्रक्रिया को जो है जीनोम एडिटिंग कहते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, लुइस ग्लूक को साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया, वह किस देश की कवित्री हैं? तो जो लुइस ग्लूक है वो किस देश की कवित्री थी? तो अमेरिका की थी। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? B, America. क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पहले भारतीय व्यक्ति कौन है जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो पहले भारतीय वो कौन है जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो रविंद्रनाथ टैगोर है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? D, Rabindranath Tagore. Question number सोलह, वह एकमात्र महिला जिसे विभिन्न क्षेत्रों में दो बार नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो वो कौन सी महिला है जिसे विभिन्न क्षेत्रों में दो बार जो है नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो मैरी क्यूरी है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, मैरी क्यूरी को जो है दो अलग क्षेत्रों में जो है नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, पॉल मिलग्राम को इनमें से कौन से नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो पॉल मिलग्राम को जो है इनमें से किस नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो अर्थशास्त्र में किया गया है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? बी, अर्थशास्त्र। क्वेश्चन नंबर अठारह, रॉबर्ट विल्सन को इनमें से कौन से नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो रॉबर्ट विल्सन को जो है किस नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो अर्थशास्त्र से किया गया है। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? सी, अर्थशास्त्र।